हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा क्वेश्चन है लॉस कैलकुलेट करना है हमें ऑप्टिकल फाइबर में। तो ऑप्टिकल फाइबर में हमें लॉस कैलकुलेट करना है कि भाई कितना लॉस हुआ हमारा। उसके लिए हमें इनपुट पावर और आउटपुट पावर दी होती है और हमें फाइबर का लॉस कैलकुलेट करना है। तो फाइबर में जितना भी इनपुट पावर इनपुट दिया जा रहा है पावर का, और हमें आउटपुट में कितना पावर हो रहा है, अब इन दोनों का जो डिफरेंस है in terms of D B, D B के टर्म्स में हमें इन दोनों का पावर डिफरेंस निकालना है। उसके लिए देखें कैसे कर, करेंगे हम सॉल्व। पहले हमारा गिवन डाटा है, पहले तो क्वेश्चन हमारा क्या हो रहा है, a signal of hundred milli watt is injected into a fiber, the out, outcoming signal from the other end is forty milliwatt. तो हंड्रेड मिली वॉट का सिग्नल इंजेक्ट कर रहे हैं मतलब इनपुट पावर, और आउटकमिंग सिग्नल है फोर्टी मिली वॉट का मतलब आउटपुट पावर। तो find the loss in D B, तो डेसिबल्स में हमें लॉस को फाइंड करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम गिवन डाटा देखते हैं। Power injected into the fibre P one है हमारा hundred milli watt. Power ejected यानी आउटकमिंग जो पावर है वो into the fibre, outside the fibre sorry, तो पी not equal to क्या होगा फोर्टी मिली वॉट. ठीक है, तो फिर सोल्यूशन है क्या, loss in D B. Loss in D B optical fibre में कितना लॉस होगा, उसका फॉर्मूला हमारा होता है ten log P out by P in. तो डेसिबल है इसलिए हम लॉगरिथमिक ऑफ पावर डिफरेंस लेते हैं, पावर रेशियो का लॉग लेते हैं इंटू टेन, तो ये डेसिबल में कन्वर्जन करने का फॉर्मूला है। तो पी आउट कितना है आपका, तो पहले हम फॉर्मूले में पुट करते हैं पी इन और पी आउट। तो पी आउट है आपका फोर्टी, तो हम लिखेंगे फोर्टी, और पी इन है आपका हंड्रेड, तो हम लिखेंगे यहाँ हंड्रेड। क्योंकि दोनों क्वांटिटी मिली वॉट में है इसलिए कैंसिल आउट हो जाएंगे यूनिट्स। अब सॉल्व करते हैं यहाँ पर, देखें हम सॉल्व कर रहे हैं तो फर्स्ट है four zero divided by hundred, तो ये आ गया इक्वल टू आ गया जीरो पॉइंट फोर। ठीक है, तो इसकी लॉग वैल्यू लेनी है तो हम देखेंगे लॉग, फिर आंसर is equal to, तो आ जाएगा minus zero point three nine seven nine. तो ये आंसर आ गया minus zero point three nine seven nine. तो ये हो गया यहाँ पे। इसके बाद इसमें मल्टीप्लाई करेंगे हम, किसका हो रहा है मल्टीप्लाई, टेन का, तो मल्टीप्लाई करेंगे टेन का, तो is equal to आ जाएगा आपका minus three point nine seven nine. तो ये आ गया आपका डेसिबल में लॉस। तो जितना भी इनपुट पावर है और आउटपुट पावर है, अगर पावर आउटपुट में कम है तो हमें लॉस होगा, और ये नेगेटिव क्वांटिटी, नेगेटिव साइन दिखा रहा है कि हमें लॉस हो रहा है पावर में।
अब अगर आपको लेंथ दी है फाइबर की कि भाई फाइबर में कितनी लंबाई है, तो हम लॉस निकाल सकते हैं पर किलोमीटर कि इतने किलोमीटर में पर किलोमीटर कितना लॉस हो रहा है, ठीक है। तो अगर आपको if length of the fibre is ten kilometre, तो उसके लिए फॉर्मूला है loss D B per kilometre equal to loss in D B upon fibre की लेंथ, जो भी किलोमीटर में दी है। अगर मीटर होता है तो पर मीटर और किलोमीटर है तो पर किलोमीटर। तो यहाँ पे मीटर में दिया है, वो सॉरी किलोमीटर में दिया है, तो आप लिखेंगे loss D B per kilometre is equal to, तो जो भी आपका आंसर आया है, क्या आंसर आया आपका three point nine seven nine, तो यहाँ पे लिखेंगे minus three point nine seven nine और डिवाइड करेंगे बाई टेन, क्योंकि हमें दिखा है टेन किलोमीटर। तो जो भी आंसर आएगा, आंसर क्या आएगा zero point three nine seven nine. ये डेसिमल आगे शिफ्ट हो गया तो ये आ गया zero point three nine seven nine और ये आ गया आपका डीबी में पर किलोमीटर, पर किलोमीटर में हमें इतना लॉस होगा। तो ये आपका पावर हमने, ये आपका लॉस हमने कैलकुलेट किया है, और जब हमें इनपुट और आउटपुट पावर दोनों गिवन होंगी तो हम आगे और भी न्यूमेरिकल्स और थ्योरी लेक्चर्स बनाएंगे। अगर आपको कंटेंट अच्छा लग रहा है तो please like, subscribe and share my channel.